हेलो एवरीवन, तो आज हम डिस्कस करेंगे UPPCS का ऐसा एनालिसिस जो अभी तक कहीं पे नहीं किया गया है। वाई इज इट डिफरेंट वो भी आपको पता लगेगा लेटर ऑन कि क्या इसमें ऐसा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जनरली जो कहीं पे भी कवर अप नहीं किया गया है। Right, welcome to Sleepy Classes. तो आज वही पैटर्न को अब हम समझेंगे कि कैसे जो प्रिडिक्टेबिलिटी स्टेट पीसीएस एग्जाम्स की वो UPSC के अकॉर्डिंग कैसे बढ़ जाती है, राइट। तो एक पैटर्न इस इजीली हम एस्टैब्लिश कर पाए वो हम आपके साथ शेयर करेंगे, राइट। तो सबसे पहले आप देख लीजिए कि जो UPPCS का सिलेबस इन टर्म्स ऑफ सिर्फ HISTORY जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं, वहीं पे क्या-क्या चीज़ें आपके नए सिलेबस में हैं। पहले तो आपका जो सिलेबस होता था UPPCS का, उसके बेसिस पे आपको यूपी और अगर आप बात करें नॉर्मल हमारी वर्ल्ड HISTORY या हमारा नेशनल HISTORY वाला पार्ट आता था, वो सारा का सारा एक इंटीग्रेटेड टॉपिक होता था। बट अब as per the new syllabus जो हमारे ऑप्शनल्स हैं वो ड्रॉप कर दिए गए हैं, है ना। ऑप्शनल्स को हटाकर टोटली दो जीएस जो है डिफरेंसेस जो अगर हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जीएस के दो सब्जेक्ट्स ऐड कर दिए गए हैं, that is GS five and GS six, जो कि सिर्फ और सिर्फ अब क्या होंगे, यूपी स्पेसिफिक होंगे। तो यानी कि अगर आप HISTORY की बात कर रहे हैं with respect to general studies one, वहां पे सिर्फ और सिर्फ वर्ल्ड HISTORY और हमारी जो ओवरऑल इंडिया की HISTORY हम पढ़ते हैं वही कंसिडर की जाएगी। तो आज हम जीएस वन वाली HISTORY के ऊपर हमने क्या एनालिसिस किया वही डिस्कस करने वाले हैं। तो सिलेबस को ज़रा गौर से देख लीजिए। सबसे पहले पॉइंट आता है आपका HISTORY ऑफ इंडियन कल्चर, जो कि क्या-क्या कवर कर रहा है यहाँ पे, art forms, literature and architecture from ancient to modern times. तो यहाँ पे आपको सिलेबस इजीली याद होना चाहिए, तभी आप बता पाएंगे या इस्टेब्लिश कर पाएंगे उस पैटर्न को भी जो हमने आपके लिए बेसिकली डिराइव किया है, ठीक है। दूसरा कि मॉडर्न इंडियन HISTORY कवर की जाएगी, जिसमें सिग्निफिकेंट इवेंट्स पूछे जा सकते हैं, पर्सनालिटीज के बारे में पूछा जा सकता है एंड इश्यूज क्या-क्या रहे उनके बारे में पूछा जा सकता है। तीसरा freedom struggle, one of the most famous questions या फेवरेट क्वेश्चंस अगर आप कह सकते हो UPPCS के लिए, ठीक है, जहां पे आपकी फ्रीडम स्ट्रगल से रिलेटेड बहुत सारी स्टेजेस, क्या कब कहाँ हुआ, कौन सी कंट्रीब्यूशन किस व्यक्ति की रही उस स्ट्रगल के टाइम पे, सब पूछा जा सकता है। Then post independence consolidation and reorganisation with the country till 1965 AD, ये सब आपसे पूछा जा सकता है सिलेबस के according. Then history of the world, यानी कि वर्ल्ड HISTORY में आपको events from the eighteen century to the middle of the twentieth century पूछे जाएंगे, जिसमें बेसिकली आपकी वर्ल्ड वॉर इंक्लूड हो रही है, French revolution, industrial revolution, then redraw of national boundaries, socialism, fascism पूछा जाएगा, नाजिज्म पूछा जा रहा है, उनका फॉर्म क्या क्या रहा और इफेक्ट सोसाइटी के ऊपर क्या क्या रहा वो पूछा जाएगा। इसके अलावा salient features of Indian society and culture के ऊपर भी आपको questions in terms of history and culture में पूछा जा सकता है जीएस वन में। तो ये कंप्लीटली सिर्फ और सिर्फ जीएस वन हमारा HISTORY कवर नहीं कर रहा है, ठीक है। दूसरे subjects in terms of GEOGRAPHY बात करें अगर हम, ठीक है, तो जनरल क्वेश्चंस भी आ जाते हैं, उसके वो चीज़ अलग है। अभी हम सिर्फ HISTORY का ही पैटर्न यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं एंड वाई इज दैट वो भी हम आपको बताएंगे लेटर ऑन।
तो अभी के अकॉर्डिंगली सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि आपका पेपर कैसे होता है जनरल स्टडीज़ का नए पैटर्न के अकॉर्डिंगली, राइट। तो पर अगर आप जीएस का जो सेक्शन देखेंगे, यानी कि जीएस वन का पेपर देख लीजिए या जीएस वन टू अगर सिक्स हमारे होते हैं पेपर्स, तो हर एक पेपर जो है वो दो सौ नंबर का होगा, ठीक है। दो सौ नंबर का पेपर है, देन वहां पे आपको बीस सवाल पूछे जाते हैं। तो अब ये बीस सवालों की बाइफर्केशन कैसे की जाती है, दस दस सवालों के माध्यम से, जिसमें पहले जो दस क्वेश्चंस होते हैं वो आपके आठ मार्क्स के होते हैं, दूसरे जो बचे हुए दस क्वेश्चंस होते हैं वो आपके बारह नंबर के क्वेश्चंस होते हैं। तो जो आठ मार्क्स वाला क्वेश्चन है आपको एक सौ पच्चीस शब्दों में आंसर करना होता है, वेयर एज जो ये ट्वेल्व मार्कर क्वेश्चन है आपको टू हंड्रेड वर्ड्स में आंसर करना होता है। ये आपका मेंस का बेसिक पैटर्न है with respect to general studies. तो जनरल स्टडीज वन में जो HISTORY है पर्टिकुलरली अब आपका कवर क्या कर रही है, Indian history as well as world history as per the new syllabus, है ना। तो अब इसके अंदर कुछ जो पैटर्न्स हैं वो हमने क्या क्या एस्टैब्लिश किए हैं, जो कि पेपर में अगर आप देखें बार बार पूछे भी गए हैं, राइट। सबसे पहली चीज़ फेवरेट क्वेश्चन, जो कि हर एक पेपर में भी आप देखेंगे, लेटर ऑन वो पेपर भी मैं आपको दिखाऊंगी कि पूछा ही गया है। First is personality based questions, जो कि आपके सिलेबस में डायरेक्टली आपको दिए गए हैं। किसी पेपर में आपसे सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में पूछा गया है, देन महात्मा गांधी जो है वो रिपीटेडली पेपर्स में भी पूछे गए हैं, ठीक है। भगत सिंह और उनकी आइडियोलॉजीज पूछी गई हैं। ये सारा का सारा आपसे जो है एग्जाम पैटर्न के बेसिस पे ये रिपीटेडली क्वेश्चंस आए हैं। देन हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है या वैदिक जो अगर कल्चर्स के बेसिस पे अगर हम बात करें, लिटरेचर के बेसिस पे बात करें, ये क्वेश्चन जो है हेर फेर करके इधर से उधर पूछा जा चुका है। देन एक गुप्ता पीरियड पे जो अगर हम देखें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, why is Gupta period called the golden age of India, ये पूछा गया था क्वेश्चन आपसे। देन सिमिलरली अगर गुप्ता's पेपर में पूछ लिया गया है तो मौर्यस उससे नेक्स्ट ईयर वाले पेपर में आपसे पूछा गया है, तो ये ऑल्टरनेटिवली यहाँ पे चलता आया है। देन चोला से रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे रिपीटेडली पूछे गए हैं। And again quit India movement, एक स्टार लगा लीजिए यहाँ पे, इसके रिगार्डिंग कोई भी इवेंट आपसे डायरेक्टली पेपर में पूछा जा सकता है। फ्रीडम स्ट्रगल में स्पेसिफिकली क्विट इंडिया मूवमेंट के ऊपर बहुत सारे questions directly as well as indirectly भी आपसे पूछे गए हैं। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पे भी क्वेश्चंस आए हैं in terms of not only French revolution, यहाँ पे फ्रेंच रेवोल्यूशन के अलावा ब्रिटिश के ऊपर उसका इंपैक्ट क्या पड़ा, जितनी भी हमारी रेवोल्यूशन आई, हमारे रेनेसां पीरियड था, वो सबका सब यहाँ पे पूछा गया। देन वर्ल्ड वॉर से रिलेटेड यहाँ पे बेसिकली हमने देखे हैं कि पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चंस ही पूछे गए हैं वर्ल्ड वॉर में, ठीक है। एज इन कि यहाँ पे हिटलर की आइडियोलॉजी आपसे पूछी गई है, देन हिटलर के बाद फर्दर आपसे पूछा गया है कि हमारी मुसोलिनी की क्या uh, थी आइडियोलॉजीज, उनका इंपैक्ट क्या था सोसाइटी के ऊपर, ये सब कुछ यहाँ पे पूछा गया है एग्जाम पर्सपेक्टिव में, एग्जाम में आपसे डायरेक्टली। देन पीस एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
अब ये पीस वाला टॉपिक आप इन रिलेशन टू बुद्धिज्म भी आपसे पूछा गया एग्जाम में, in respect of world wars भी आपसे पूछा गया है, ठीक है। कैसे कि बुद्धिज्म कैसे वर्ल्ड पीस एस्टैब्लिश कर पाई, देन आफ्टर दैट कि वर्ल्ड वॉर के टाइम पे पीस को एस्टैब्लिश करने के लिए क्या-क्या अब जो स्टेप्स हैं वो लिए गए, ये सब कुछ यहाँ पे पूछा गया है, राइट। तो अब क्या है वो चीज़ देख लेते हैं। पिछले साल के या 2018 यानी कि लास्ट 5 इयर्स के एग्जाम्स जो हैं या जो पेपर्स हैं वो आपके सामने हम ले डाउन कर रहे हैं डायरेक्टली कि ये पैटर्न हमने एस्टैब्लिश कैसे किया। देख लीजिए यहाँ पे कि पहला क्वेश्चन आपसे 2018 में प्रयागराज के बारे में पूछा गया था। अगेन उस टाइम पे अगर हम कह रहे हैं ना इसी साल पेपर हमारा जो है पैटर्न चेंज हुआ है तो यूपी का जो यहाँ पे स्पेसिफिक क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे आपसे, but still Prayagraj in ancient India, ठीक है। अगेन प्लेस रिलेटेड है बट अब वो यूपी का पार्ट है तो इसे हम ओमिट करना चाहेंगे इस टाइम पे। दूसरा है कि socio economic development during the 600 to 300 BC, ये क्वेश्चन एक जेनरिक क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया। Then comes British industrial revolution का एक क्वेश्चन। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन सिर्फ आपके को-, जो पेपर में पूछी गई है, आपसे फ्रेंच रेवोल्यूशन के बारे में पूछा गया, बट यहाँ पे क्वेश्चन आपसे ब्रिटिश इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के ऊपर पूछ लिया गया। देन हेरिटेज आर्क वाला क्वेश्चन जो है आप यहाँ पे स्टार लगा लीजिए, याद रखना ये 2018 का क्वेश्चन है हेरिटेज आर्क वाला, 2018 में आपसे पूछा गया directly in terms of Uttar Pradesh 2, ठीक है, बट स्टिल इसके ऊपर एक स्टार लगा लीजिए कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि ये 2022 में भी रिपीट किया गया था ये क्वेश्चन, ठीक है, सेम एज इट इज ये क्वेश्चन को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दिया गया, यानी कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है अभी के लिए नहीं तो एटलीस्ट आपके जीएस 5 या 6 में कहीं पे भी ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा, राइट। इसके बाद अगर हम देखें हमारा 2018 का जो बाकी बचा हुआ पेपर है वैदिक एजुकेशन, राइट, वैदिक एजुकेशन जो है वहां पे इसके ऊपर क्वेश्चन आपको पूछा गया। देन क्विट इंडिया मूवमेंट मैंने आपको बोला, वहां पे भी डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछा गया वन फॉर्म और the other. Then world peace in terms of second world war, ठीक है, तो यहाँ पे in terms of second world war है ना, तो in the, in some other exam papers जो हम आने वाले टाइम पे अभी पढ़ेंगे उसमें ये with respect to world peace and Buddhism यहाँ पे ये कॉन्टेक्स्ट डिराइव कर दिया गया है, ठीक है। 2019 का ही अगर हम पेपर देखते हैं, Sardar Vallabh Bhai Patel, again personality based questions के ऊपर यहाँ पे फोकस होना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देन देखिए Buddhist literature in creation of world peace, तो वर्ल्ड पीस पहले अब क्या था, वर्ल्ड वॉर के टाइम पे पूछा गया, देन अब यहाँ पे उसी कॉन्टेक्स्ट को चेंज करके बुद्धिज्म लगा दिया गया। देन महात्मा गांधी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, उनकी अप्रोच क्या थी, पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चन। देख लीजिए कि 2019 में ही एक ही पेपर के अंदर फिलहाल स्टार्टिंग के 3 या 4 क्वेश्चंस में ही आपसे 2 पर्सनालिटीज के बारे में पूछ लिया गया है। तो पर्सनालिटीज को तो पहली बात आपको टोटली यहाँ पे याद रखना ही होगा। आफ्टर दैट यहाँ पे Indian ECONOMY badly injured during the 200 years of British rule, यहाँ पे ब्रिटिश पीरियड, ठीक है।
तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि 200 इयर्स ऑफ ब्रिटिश रूल यहाँ पे आपसे पूछा गया है ये क्वेश्चन, ठीक है, जनरल क्वेश्चन है, यहाँ पे आप इवेंट्स बताएंगे, राइट। तो यहाँ पे ये चीज आ गई। देन आइडियोलॉजी आ जाती है of Hitler in bringing about the role of Hitler in second world war, यहाँ पे आपसे डायरेक्टली पूछ लिया गया। रिवोल्ट ऑफ 1857, तो यही पेपर जो 2019 का है इसमें आप देख लीजिए डायरेक्टली आपसे तीन पर्सनालिटीज के बारे में तो पूछा ही गया है, राइट। तो पलड़ा यहाँ पे पर्सनालिटीज को लेकर बहुत ज्यादा भारी है विद रिस्पेक्ट टू UPPCS का HISTORY का एग्जाम, ठीक है, मेंस का। देन 2020 के पेपर की बात करते हैं। अगेन पहले तो आप देख लीजिए हड़प्पन सिविलाइजेशन के ऊपर यहाँ पे क्वेश्चन है, ठीक है। आफ्टर दैट गांधी का वर्ण सिस्टम, गांधी जी की आइडियोलॉजी को अगेन यहाँ पे किसी और पर्सपेक्टिव में आपसे पूछ लीजिए, पूछ लिया गया, राइट। पिछले पेपर में आपसे हिटलर के बारे में पूछा गया था, 20 वाले क्वेश्चन में आपसे क्या मुसोलिनी के बारे में पूछ लिया गया यहाँ पे, राइट। अब अगेन एक पर्सनालिटी गांधी जी, देन मुसोलिनी की पर्सनालिटी, दूसरी पर्सनालिटी आ गई यहाँ पे पेपर में। 2020 में तीसरी पर्सनालिटी यहाँ पे गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली के बारे में आपसे पूछ लिया गया, राइट। आफ्टर दैट थर्टींथ क्वेश्चन तक बढ़ते बढ़ते आप देख लीजिए आपसे ये चौथी पर्सनालिटी के ऊपर भी क्वेश्चन 2020 में पूछ लिया गया है। तो ये डायरेक्टली यहाँ पे क्या है, एक इन्फ्रेंस तो आप खुद से ड्रॉ कर सकते हैं कि पर्सनालिटीज को आपको बिल्कुल भी इग्नोर करके नहीं जाना है। दूसरी इन्फ्रेंस आप ये ड्रॉ कर लीजिए कि महात्मा गांधी के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, again you can not avoid it, right. तो ये दो इन्फ्रेंसेस अभी तक आप ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। अब हमारे पास 2021 का पेपर देखें तो अगेन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया, पहले फ्रेंच रेवोल्यूशन पूछा, फिर ब्रिटिश रेवोल्यूशन पूछा, अब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के ऊपर एक कॉमन क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया है। Then again after that Indian renaissance movement के ऊपर ये क्वेश्चन आ गया। अब वो देखिए कि वैदिक लिटरेचर का क्वेश्चन जो 2018-19 के आसपास वाला जो क्वेश्चन पूछा गया था, अगेन उसी के कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पे रिपीटेशन है इस क्वेश्चन की, right. Then revolutionaries, again a personality based question 2021 में जो रिपीट किया गया है, not directly but indirectly, right. जो इन्फरेंसेस हमने पिछली स्लाइड में ड्रॉ किए थे, अगेन सेम चीज जो है हमें बिल्कुल भी इग्नोर यहाँ पे पेपर में नहीं करनी है। आफ्टर दैट अब 2021 के ही पेपर में आप देख लीजिए फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से रिलेटेड फिर से क्वेश्चन, क्योंकि आपका सिलेबस का डायरेक्ट पार्ट है, है ना। तो उसी के बेसिस पे ये इसका कहने का पेपर का मतलब है कि पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चंस तो आएंगे ही आएंगे, उनको आपको प्रायोरिटी तो देनी ही देनी है। बट इसके अलावा जैसे बाल्कन क्राइसिस के ऊपर ये क्वेश्चन आ गया, क्योंकि दो 2021 के अराउंड ये इन न्यूज भी थे, ठीक है, तो इसी वजह से आप जो माइनर टॉपिक्स हैं उनको इग्नोर बिल्कुल भी मत कीजिएगा, ठीक है। मेजर फोकस जो है आप इनके ऊपर जो इन्फ्रेंसेस हम आपके साथ बैठ के यहाँ पे आपको शेयर कर रहे हैं वो चीज़ तो आपको ध्यान में रखनी ही रखनी है, बट इसके अलावा करंट अफेयर्स में बेसिक टॉपिक्स क्या है, उसके बेसिस पे क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी आपको पढ़ने हैं। At least give it a reading कि आपको आइडिया होना चाहिए कि क्या पूछा जा सकता है क्या नहीं। तो बेसिक चीज़ तो ये हम आपको बता ही रहे हैं। लेटर ऑन अब देखते हैं 2022 का पेपर, रीसेंट पेपर, ठीक है, रेनेसार इन उत्तर प्रदेश।
रेनेसार इन उत्तर प्रदेश वाला क्वेश्चन, रेनेसार का अब relation with other places as well, पहले अब इस बार उत्तर प्रदेश के बारे में पूछ लिया, रेनेसार का रिलेशन पहले इंडियन कॉन्टेक्स्ट में, ब्रिटिश कॉन्टेक्स्ट में आपसे पूछ लिया गया था, right. After that Bal Gangadhar Tilak, again a personality based question. After that 2018 में मैंने एक स्टार मार्क क्वेश्चन करवाया था हेरिटेज आर्क वाला, आपको क्या याद रखना। अब ये इस साल के पेपर में यानी कि 2022 का जो लेटेस्ट पेपर गया है उसमें आपको एज इट इज ये कॉपी पेस्ट करके क्वेश्चन दिया गया है, राइट। सो अब एक पैटर्न आप भी ड्रॉ करना शुरू कर रहे होंगे कि पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चंस, गुप्ताज के ऊपर क्वेश्चंस, मौर्याज के ऊपर क्वेश्चंस, ये सब, ये देखिए गुप्ता पीरियड के ऊपर भी क्वेश्चन हमारे सामने आ गया है ना। Revolutionary philosophy formulated by Bhagat Singh, फिर again a personality based question, ठीक है। तो अब जो पॉइंट्स हैं एंशिएंट इंडियन नॉलेज के on the basis which was given and designated as Vishwa Guru, right. Again वही वैदिक पीरियड वाला टेक्स्ट आपसे घुमा फिरा के क्वेश्चन यहाँ पे पूछ लिया गया है डायरेक्टली। तो यही इन्फ्रेंसेस जो हैं हमें क्या चीज़ बताती हैं, दो तीन चीज़ें इसमें, एक चीज़ और ऐड करूंगी मैं लेटर ऑन, पिछली स्लाइड पे चलते हैं। ये वाले इन्फ्रेंसेस वाला पार्ट जो है, ये चीज़ आप बिल्कुल इग्नोर नहीं करेंगे जो चीज़ें आपको मेंशन की गई हैं, ये तो आपको पढ़नी ही पढ़नी है। चोलास के ऊपर रिसेंट एक क्वेश्चन आया था, right. Then Mauryas, quit India movement, industrial revolution, everything is very much important. इसके अलावा मेन फोकस आपको किस चीज़ के ऊपर रखना है कि आपके करंट अफेयर्स में कौन सी कौन सी चीज़ें ये with respect to your syllabus important हैं। एक चीज़ आपने और नोटिस की होगी कि with respect to the Muslim dynasties यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन आज तक UPPCS ने नहीं पूछा है, though it is a part of your syllabus, right. तो इसका मतलब ये नहीं कि आप इसे पढ़ के नहीं जाएंगे, आप इसे पढ़ के जा सकते हैं, बट दो अभी तक इस पैटर्न में पूछा नहीं गया है तो you can give it a light reading, but पढ़ के ज़रूर जाइएगा इसे भी, राइट। तो अब इसी के बेसिस पे हमने कुछ चीज़ों को फॉर्मुलेट करते हुए, नई चीज़ों को या नए पैटर्न को अडेप्ट करते हुए, सेम ही तरीके से जैसे जो हमने पैटर्न इस्टेब्लिश किया है आपके लिए स्पेसिफिकली डिज़ाइन किए हैं, ऐसी ही मेंस की जीएस की टेस्ट सीरीज जो कि विद Evaluation भी है, विदाउट Evaluation भी हमारे पास अवेलेबल है, जिसमें आपको छः सेक्शनल टेस्ट दिए जाएंगे। अब जो मैंने आपको बताया ना कि सिर्फ और सिर्फ HISTORY का ही एनालिसिस मैंने ऐसा क्यों किया है, that is because कि जो ये छः सेक्शनल टेस्ट हैं एज पर आवर स्केड्यूल हमने ये सेक्शंस के बेसिस पे ही अब डिस्ट्रीब्यूशन की थी सब्जेक्ट की। तो पहला सेक्शनल टेस्ट ऑलरेडी जा चुका है, जिसके आज के दिन ही बच्चों को चले गए होंगे सोल्यूशंस, राइट। और सेकंड टेस्ट भी आज जा चुका है, यानी कि HISTORY के टेस्ट के सोल्यूशंस भी बच्चों के पास पहुंच गए हैं, राइट। एंड सेकंड टेस्ट जिसमें हमने सेकंड सेक्शन को डिवाइड किया था POLITY गवर्नेंस एंड आईआर के अंडर, वो भी अब जो हमारे स्टूडेंट्स हमारे साथ एनरोल हो चुके हैं उन्हें जा चुका है, राइट। तो बेसिक आइडिया हमारा इस प्रोजेक्ट का यही है कि आपको छह सेक्शनल टेस्ट मिल रहे हैं एंड 4 फुल लेंथ टेस्ट मिल रहे हैं। इसके अलावा दो स्पेसिफिक जो कि यूपी के साथ डील करेंगे टेस्ट, वो भी आपको दिए जाएंगे। क्यों? क्योंकि अब ऑप्शनल्स तो ड्रॉप हो चुके हैं, है ना। ऑप्शनल्स की जगह अब यूपी स्पेसिफिक कंटेंट की जब तक आपको टेस्ट की, अ, आइडिया ना हो तो आप कैसे उस चीज़ के ऊपर फाइनली, है ना, अटेम्प्ट कर पाएंगे, राइट, क्योंकि पैटर्न नया है। इसके अलावा एक कॉम्प्लीमेंट्री चीज़ जो आपको मिल रही है that is monthly compilation of UP specific current affairs, जो कि होंगे जनवरी 2023 से सितंबर 2023 तक अवेलेबल। एंड साथ के साथ ही अभी भी अगर हम देखें तो अराउंड 2 महीने की कंपाइलेशन हम अपने स्टूडेंट्स तक पहुंचा चुके हैं, राइट। तो कोर्स का प्राइस आप देख लीजिए 4499 है। एंड अगर आप विद Evaluation या अपने आंसर्स को चेक करवाना चाहते हैं तो अब 6299 का ये कोर्स का प्राइस है, राइट। तो अब आप देख लीजिए स्केड्यूल के हिसाब से ऑलरेडी मैंने आपको बताया 2 टेस्ट जा चुके हैं। इस हफ्ते मैंने HISTORY का एनालिसिस किया था। Next week POLITY governance and IR के एनालिसिस के साथ नेक्स्ट सैटरडे को मैं आऊँगी, आपको बताऊंगी कि क्या-क्या इन्फ्रेंसेस हमने वहाँ पे भी ड्रॉ की हैं, राइट। सो आई होप आपको ये हेल्प किया होगा। एंड दो ये इन्फ्रेंसेस हमने ड्रॉ किए हैं, बट आप बाकी चीज़ें भी पढ़कर जाएंगे, उसे बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करेंगे। सो, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.